बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Mama food secrets. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल Chicken karahi की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत कम बजट में, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ इसे बनाकर रेडी कर सकती हैं। तो डियर फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई चीज़ भी आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले एक कढ़ाई लेनी है और कढ़ाई के अंदर मैंने चॉप्ड अनियन ऐड कर दिया है। मेरे पास एक दरमियानी साइज़ का प्याज था जिसे मैंने बारीक बारीक काट के ऐड कर दिया है। उसके बाद मेरे पास घी है, आपके पास कुकिंग ऑयल हो तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने आधी प्याली के करीब इसके अंदर ऐड किया है। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक। इसके बाद इसके अंदर जाएगा लहसुन, अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट। फिर इसके बाद इसके अंदर बाकी की चीज़ें ऐड करूँगी जिनमें शामिल है एक चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच के करीब हल्दी और फिर नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर मैंने टमाटर ऐड कर दिया है। टमाटर मेरे पास दो दरमियानी साइज़ के थे जिन्हें मैंने बारीक चॉप कर लिया था। अब इसके बाद मसाला जब गल चुका है तो मैं इसके अंदर Chicken ऐड कर रही हूँ। Chicken को मैंने पहले ही धो के वॉश करके रखा था। Chicken मेरे पास तकरीबन तीन पाव तीन पाव के करीब है। इसे मैं थोड़ा सा तकरीबन तीन मिनट तक पका लूँगी और फिर इसके बाद इसके अंदर मैं मटर ऐड कर दूँगी। मटर मेरे पास एक किलो थे जिन्हें मैंने धो के रख दिया था। फिर इसके बाद मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, इसे भी छोटा छोटा काट लिया था। जब भी आलू मटर और आप Chicken बनाते हैं तो कोशिश किया करें कि आलू भी छोटे होने चाहिए, बड़े आलू सूट नहीं करते। मैंने मटर इस टाइम पर इसलिए डाले हैं क्योंकि ये थोड़ा टाइम लेते हैं, इतना जल्दी नहीं गलते। अब आप देख सकते हैं, आपको कलर से ही अंदाज़ा हो रहा होगा कि अच्छे तरीके से इसकी भुनाई भी हो चुकी है और मटर आलू वगैरह गल चुके हैं। लेकिन मैं इसे मज़ीद थोड़ी देर के लिए कुक कर लूँगी। अच्छे तरीके से इसे कुक कर लेना है हमने। बस कोशिश किया करें कि आप जो चीज़ भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो अच्छे तरीके से धुली हुई होनी चाहिए, साफ़ सुथरी होनी चाहिए और उसकी कटिंग खूबसूरत होनी चाहिए। तो जी सालन बन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसे डिश आउट करने लगी हूँ। एक सर्विंग डिश लिया है मैंने और उसके अंदर मैं इसे सर्व कर रही हूँ। आप इसे गर्म नान के साथ, चपाती के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा आसान तरीके से बन के रेडी हुई है। तकरीबन पंद्रह मिनट में ये बन के रेडी हो चुका है। मुझे पंद्रह मिनट ही लगे थे ये बनाने में। तो फाइनली ये है Chicken आलू और मटर। सो गाइस, आज की ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ अच्छा सिखाया है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।